ध्यान रखना मेरे भाई बहनों, सबसे पहले तो आप सत्रू की पहचान आपको होना चाहिए कि सत्रू कौन है और मित्र कौन है शत्रू वह नहीं है जो आप बाहर बना लेते हैं शत्रू आपके अंदर है जब आपके अंदर सत्रू काम के रूप में, क्रोध के रूप में, लोब के रूप में, मोह के रूप में, जब विराजी तो हो जाता है न, तब महराज बाहर सत्रू जो है बनते हैं इसलिए सत्र पहले अंदर के सत्रू को जो मारता है वही सूर्मा कहलता है अगर आपकें अंदर ये सत्रु अंदर नहीं हो। तो बाहर सत्रु हो इन्हीं सकते। बिचार करिये नवे Champions League कामनाें, वासनाें ही बाहरстве संब व्भास्था को बिगाड़ती है। सत्रु बनाती है को नहीं बनाती है। और अंदर से ही अगर बोचीज ना हो तो फिर क्या होगा ? नहीं हो सकता ना ? तो सत्रवन किसको मारा था ? लोग रूपी मंत्रा को मारा था जिस मंत्रा ने कैकेई को बढ़का करके भरतला जी को राम जी को बनबास भेजा तो हुमक लाटत जह है कुबरी मारा था खड़ी नहीं होते हैं तो हमें सदा चाहिए कि आप चाहते हैं कि हमारे कोई सत्र नहीं हो तो आप अपनी अंदर को पवित्र बनाइए अपनी बाणी को पवित्र बनाइए अपने विचारों को पवित्र बनाइए अपनी कामनाओं को जरा लगाम दीजे तो आपके कहीं कोई सत्रू नहीं होगे मगर जब हम कड़वी बाणी बोलते हैं किसी के प्रत गलस सोचते हैं किसी के प्रत जो है जूट कपच्छल प्रपंच करते हैं तो सभावी के हमारे सत्रू बाहर तो बनेंगे ही बनेंगे मगर वो सत्रू हमारे अंदर के सत्रू की छाया है बाहर और कुछ नहीं बोली बक्त बशल भगवान की जै हो